डिटेक्टिव स्टाफ के इंस्पेक्टर महेंद्र सिंह ने बड़ी कार्रवाई की है। कालका निवासी एक बुजुर्ग व्यक्ति से पॉलिसी के नाम पर आरोपियों ने करीब दो करोड़ रुपए की ठगी की थी। इस मामले में संलिप्त तीन और आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने धोखाधड़ी में सात आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। उन्होंने बताया कि शिकायतकर्ता ने किसी कंपनी से पॉलिसी कराई थी, जिसके बाद जब पॉलिसी मैच्योर होगी तो आरोपियों ने इस कंटेंट कांटेक्ट किया और उन्हें तरह तरह के लालच देकर पॉलिसी का करवाई, जिसके बाद आरोपी पॉलिसी के पैसे अपने अलग अलग खातों में डलवा रहे थे। कुछ समय के बाद शिकायतकर्ता को शक हुआ तो उन्हें पता चला कि उनके साथ ठगी हुई है, जिसके बाद उन्हें पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। इस मामले में और कई गिरफ्तारियां हो सकती है। आरोपी एक गैंग की तरह काम करते हैं, जिसमें कई लोग शामिल हैं। आरोपी लोगों को पॉलिसी और लोन कराने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी करते हैं। उन्होंने बताया कि यह गैंग दो टीम की तरह काम करता है, जिसमें एक टीम लोगों से कांटेक्ट करते हैं, दूसरी टीम बैंक खातों में पैसे जमा करवाती थी। सूत्रों की माने तो आरोपी ठगे पैसों को प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते थे। पुलिस इस पहलू पर भी जांच कर रही है।
कोई कस्टमर अरेंज कर लेता है उसका मोबाइल नंबर और उसका, और उस पर टेलीकॉलर उनके जो रखे हुए हैं टीम में, वो उस पर फ़ोन करते हैं और फ़ोन करने के बाद वो उसको तैयार करते हैं कि जी आप हमें इंश्योरेंस में जो है ना, जो आपका प्रीमियम है या जो आपकी इंस्टॉलमेंट है उसमें आपको छूट मिल जाएगी और उसके लिए आप ये नेक्स्ट जो पेमेंट इंस्टॉलमेंट की देंगे आपको जो हम बता रहे हैं आप उन खातों में डालिए। और जिसमें कुछ कस्टमर्स को ये बेवकूफ़ बना देते हैं। और उसके बाद दूसरा पार्ट ये है कि वो जिन खातों में पैसे जाता है वो एक अलग से पार्ट प्ले करते हैं, वो एक खाता मैनेज करेंगे, उसमें कई लोग होते हैं, उसको पैसे को कैश करवाएंगे, वो फर्जी खाते होते हैं और उन पैसे को जो है ना उसमें से ये फिफ्टी परसेंट, कभी चालीस, कभी पचास, कभी साठ, ऐसे ये वापस फर्स्ट पार्ट को करते हैं और ये पैसा फिर उसको आपस में बांट लेते हैं।